हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, हम फिर से हाजिर हैं एक नई सीरीज़ के साथ, नए क्वेश्चन के साथ। और दोस्तों, मैं आपसे फिर से एक बार दिल से thank you बोलना चाहूँगी, क्योंकि आपका जो लव मिल रहा है, जो सपोर्ट मिल रहा है, वो मुझे बहुत मोटिवेट कर रहा है। तो दोस्तों, बहुत खुशी मिलती है आपके पॉजिटिव कमेंट को देख करके। तो इसी तरह अपना प्यार, अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। शारीरिक लक्षण जैसे आँखों का रंग, ऊंचाई, बालों का रंग। ऑप्शन फर्स्ट है मुख्यतः पर्यावरणीय कारक द्वारा सुनिश्चित होते हैं। सेकंड है वंशागत होते हैं। थर्ड है सांस्कृतिक कारक द्वारा सुनिश्चित होते हैं। फोर्थ है आनुवंशिकता और पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का परिणाम होते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन क्या पूछा है? शारीरिक लक्षण को पूछा है, जैसे आंखों का रंग, ऊंचाई, बालों का रंग। तो ये क्या है? पर्यावरणीय कारक द्वारा सुनिश्चित होते हैं या फिर वंशागत होते हैं या फिर सांस्कृतिक कारक द्वारा सुनिश्चित होते हैं या फिर आनुवंशिकता और पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का परिणाम होते हैं। दोस्तों, मैं पहले भी सीरीज़ में आप सभी को बताई हूँ, आनुवंशिकता और पर्यावरण से रिलेटेड आपका एक क्वेश्चन कंफर्म है, cdp में आएगा, तो आप लोग इसे ध्यान दीजिएगा। दोस्तों, यहाँ से एक नंबर एकदम कंफर्म है, थोड़ा सा क्वेश्चन को चेंज करके उसको वही पूछेगा पर्यावरण और आनुवंशिकता से रिलेट करके। तो यहाँ पे आप लोग अपने आंसर करिए, आँखों का रंग, ऊंचाई, बालों का रंग। दोस्तों, ये आप देखने पे ही आपको अंदाज़ा लग रहा है, इसमें कहीं घुमाकर कोई क्वेश्चन ही नहीं किया है। तो ये क्या है? वंशागत होते हैं, यानी सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे। एक बच्चे ने यह मानसिक विचार बना लिया है कि वे सभी जीव जिनके पंख हैं और उड़ सकते हैं वे पक्षी हैं। तत्पश्चात उसने एक चित्र पुस्तिका में एक चमगादड़ देखा और उसे स्तनधारी कहने की बजाय पक्षी ही कहा। इस स्थिति में ज्ञान निर्माण की इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन फर्स्ट है समावेशन, सेकंड है समायोजन, थर्ड है क्रमबद्धता, फोर्थ है संरक्षण। दोस्तों, क्वेश्चन को पहले आप लोग समझिएगा। एक बच्चा है जो मानसिक विचार बना लिया है कि वो सभी जो यानी जिनके पंख हैं और उड़ सकते हैं वे पक्षी हैं, और एक चित्र को देख करके एक चम एक चमगादड़ देखता है और उसे स्तनधारी कहने के बजाय वो पक्षी बोलता है। तो इस स्थिति में ज्ञान निर्माण की इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे? तो दोस्तों, ये समावेशन उसको कहेंगे, यानी फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा कथन बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के विषय में जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की के विचारों के बीच मुख्य अंतर दर्शाता है? ऑप्शन फर्स्ट है पियाजे बच्चों के स्वतंत्र प्रयासों द्वारा जगत को अनुभव करने पर जोर देते हैं, जबकि वाइगोत्स्की संज्ञानात्मक विकास को सामाजिक मध्यस्थ प्रक्रिया के रूप में देखते हैं। सेकंड, पियाजे बच्चों को सक्रिय स्वतंत्र जीव के रूप में देखते हैं, जबकि वाइगोत्स्की उन्हें मुख्यतः वातावरण द्वारा नियंत्रित जीव के रूप में देखते हैं। थर्ड है पियाजे भाषा को बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के लिए महत्वपूर्ण मानते हैं, जबकि वाइगोत्स्की संज्ञानात्मक विकास के जैविक पक्ष पर बल देते हैं। फोर्थ है पियाजे के अनुसार बच्चे अपने मार्गदर्शन के लिए स्वयं से बात कर सकते हैं, जबकि वाइगोत्स्की के लिए बच्चों की बात आत्मकेंद्रितता का उद्योतक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपने आंसर करिए जो करेक्ट आंसर है। निम्न में से कौन सा कथन बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के विषय में जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की के विचारों के बीच मुख्य अंतर दर्शाता है? तो दोस्तों पियाजे बच्चों के स्वतंत्र प्रयासों द्वारा जगत को अनुभव करने पर जोर देते हैं, जबकि वाइगोत्स्की संज्ञानात्मक विकास को सामाजिक मध्यस्थ प्रक्रिया के रूप में देखते हैं। ये ऑप्शन जो है आपका करेक्ट होगा, यानी फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। कक्षा में सकारात्मक या उपकारी अधिगम माहौल निर्मित करने के लिए निम्न में से क्या मददगार रहेगा? ऑप्शन फर्स्ट है सभी विद्यार्थियों को सहभागिता के समान अवसर देना। सेकंड है योग्यता आधारित अटल समूह बनाना। थर्ड है कक्षा में केवल उच्च उपलब्धि हासिल करने वाले बच्चे पर ध्यान देना। फोर्थ है विद्यार्थियों को किसी भी तरीके से उच्च अंक प्राप्त करने के लिए उत्तेजित करना। तो दोस्तों इसमें क्वेश्चन क्या है, कक्षा में सकारात्मक अधिगम माहौल निर्मित करने के लिए निम्न में से क्या मददगार रहेगा? विद्यार्थियों को किसी भी तरीके से उच्च अंक प्राप्त करने के लिए, दोस्तों ये आपका निगेटिव है। कक्षा में केवल उच्च उपलब्धि हासिल करने वाले बच्चों पर ध्यान देना, जैसा कि मैंने बताया दोस्तों केवल वर्ड जहां आएगा आपका ये निगेटिव होता है। योग्यता आधारित अटल समूह बनाना आपका जो करेक्ट और बेस्ट आंसर होगा। सभी विद्यार्थियों को सहभागिता के समान अवसर देना, दोस्तों ये आपका पॉजिटिव पॉइंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यानी फर्स्ट ऑप्शन जो है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यवसाय के संप्रदाय को पढ़ाते समय मोनिका ने विद्यार्थियों को पुरुष और महिलाओं को गैर पारंपरिक कार्य करते हुए फ्लैश कार्ड दिखलाए। इस युक्त से उसके छात्रों में ऑप्शन फर्स्ट है जेंडर रूढ़िवादिता को प्रोत्साहन मिलेगा। सेकंड है जेंडर रूढ़िवादिता में लचीलेपन को प्रोत्साहन मिलेगा। थर्ड है जेंडर तारतम्यता को प्रोत्साहन मिलेगा। फोर्थ है जेंडर आधारित प्रतिमान का निर्माण होगा। व्यवसाय के संप्रदाय को पढ़ाते समय मोनिका ने विद्यार्थियों को पुरुष और महिलाओं को गैर पारंपरिक कार्य करते हुए फ्लैश कार्ड दिखलाए। इस युक्ति से उसके छात्रों में जेंडर रूढ़िवादिता में लचीलेपन को प्रोत्साहन मिलेगा, यानी सेकंड ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सी विधि समावेशन के अनुरूप नहीं है? तो दोस्तों क्या पूछा है, कौन सी समावेशन के अनुरूप नहीं है? फर्स्ट है विविधता को सराहना और महत्व देना। सेकंड है सब बच्चों में स्वाभिमान और सीखने के लिए आत्मविश्वास बढ़ाना। थर्ड है शारीरिक, सामाजिक और प्रवृत्ति संबंधी बाधाओं को दूर करना। फोर्थ है श्रवण अक्षमता वाले बच्चों के लिए अलग विद्यालय का प्रावधान। दोस्तों विविधता को सराहना और महत्व देना यह तो आपका सही है। सब बच्चों में स्वाभिमान और सीखने के लिए आत्मविश्वास बढ़ाना ये भी आपका करेक्ट है। शारीरिक, सामाजिक और प्रवृत्ति संबंधी बाधाओं को दूर करना ये भी आपका करेक्ट है। यानी आपका क्या पूछा है, समावेशन के अनुरूप नहीं है, तो हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है ये करेक्ट होगा। श्रवण अक्षमता वाले बच्चों के लिए अलग विद्यालय का प्रावधान ये नहीं है, यानी फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राजन अपनी ही दुनिया में खोया प्रतीत होता है, वह दूसरे लोगों से नेत्र संपर्क नहीं करता और सारा दिन एक पंख के साथ अकेले खेलता रहा है। राजन का यह व्यवहार निम्न में से किस विकार की ओर संकेत करता है? ऑप्शन फर्स्ट है मांसपेशीय दुर्विकार, सेकंड है स्वलीन क्रम विकार, थर्ड है गुणज वैकल्य, फोर्थ है गति समन्वय वैकल्य।
राजन अपनी दुनिया में ही खोया प्रतीत होता है, वह दूसरे लोगों से नेत्र संपर्क नहीं करता और सारा दिन एक पंख के साथ अकेले खेलता रहता है। तो दोस्तों ये स्वलीन क्रम विकार होगा, यानी सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। विषय वस्तु को पढ़ते समय शब्दों को हटाने, उलट कर लिखने और बदल कर लिखने में कठिनाई आना किस विकार की तरफ इशारा करता है? ऑप्शन फर्स्ट है विमर्श वैकल्य, सेकंड है वाचन वैकल्य, थर्ड है गुणज वैकल्य, फोर्थ है उत्साह। तो दोस्तों विषय वस्तु को पढ़ते समय शब्दों को हटाने, उलट कर लिखने और बदल कर लिखने में कठिनाई आना किस विकार की तरफ इशारा करता है? तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो वाचन वैकल्य होगा। ठीक है, यानी सेकंड जो ऑप्शन हमारा है वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चीज के विषय में नूतन तथा असाधारण रूप से सोचना और समस्या के निदान के लिए अनोखे समाधान ढूंढने की क्षमता क्या कहलाती है? ऑप्शन फर्स्ट है आवेगशीलता, सेकंड प्रतिवर्तनता, थर्ड है अति क्रियाशीलता, फोर्थ है सृजनात्मकता। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग फटाफट करिए। किसी चीज के विषय में नूतन तथा असाधारण रूप से सोचना और समस्या के निदान के लिए अनोखे समाधान ढूंढने की क्षमता, दोस्तों ये आप देख पा रहे होंगे सृजनात्मकता। नई नई चीज़ों को देखना, अनुभव करना, सीखना, ये सृजनात्मकता में आती है, यानी फोर्थ ऑप्शन जो है वो हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज की इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, विकास के विषय में सही वक्तव्य चुनिए। ऑप्शन फर्स्ट है विकास एक दिशाई और एक आयामी होता है, सेकंड है विकास परिवर्तनीय है, थर्ड विकास पूर्ण रूप से आनुवंशिकता से योजनाबद्ध है, फोर्थ है सभी व्यक्ति एक ही आयु और गति से विकास के पड़ाव को प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों विकास के विषय में सही व्यक्तित्व चुनिए तो हमें विकास एक दिशाई और एक आयामी होता है, ये आपका नहीं होगा। विकास परिवर्तनीय है, यानी सेकंड ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे इस सीरीज के 10 क्वेश्चन, कैसे लगे आप लोग को और आप इन 10 क्वेश्चन में से आपके कितने करेक्ट हुए ये आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग सब्सक्राइब कर लें ताकि हर अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अब नई सीरीज़ में नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, पढ़ते रहिए।